Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams, TGT, PGT, KVS, NVS, LT से रिलेटेड, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 26 है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स की तैयारी सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो जितने भी थियोरेटिकल टॉपिक हैं पूरे की पूरे वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग मेरे चैनल पे मौजूद हैं। उन सभी वीडियोज को आप देख करके अपनी तैयारी बेहतर बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे MCQ क्वेश्चंस देखना मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के प्रश्नों की। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है कि बंद चोट के लिए प्रथम उपचार होना चाहिए। बंद चोट यानी दोस्तों जिसमें रक्त बाहर न निकले, बंद हो, तो बंद चोट के लिए प्रथम उपचार होना चाहिए। क्या होना चाहिए? इसका सही ऑप्शन है बर्फ व ठंडे पानी से सेकना। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सरल जोड़ों के चोट को आर आई सी ई प्रक्रिया का उपयोग कर इलाज किया जा सकता है। यहाँ आर का क्या अर्थ है? जैसा कि आप सबको पता होगा, यहाँ आर का अर्थ है rest. Option number C correct answer. दोस्तों, सरल जोड़ों के चोट को आर आई सी प्रक्रिया का उपयोग कर इलाज किया जाता है। ये प्राथमिक प्राथमिक उपचार का तरीका है। इसमें आर का मतलब रेस्ट यानी आराम होता है। हालांकि आर आई सी ई प्रक्रिया ये पहले होता था, लेकिन वर्तमान में इसके पहले पी और इसके लास्ट में एस जोड़ दिया गया है, यानी कि P R I C E S अब हो गया है। इस प्रक्रिया का उपयोग किया जाता है, जिसमें से पी का अर्थ, पी का मतलब होता है प्रोटेक्शन यानी बचाव करना, आर का मतलब रेस्ट यानी आराम देना, आई का मतलब आइस यानी बर्फ, बर्फ उसमें जख्मी स्थान पर बर्फ लगाना, और सी से होता है कंप्रेजन यानी चोट वाले स्थान पर बर्फ लगाने के बाद उसको दबाना। फिर ई से होता है एलिवेशन यानी अंत में चोट लगे स्थान को ऊपर उठाना। एंड सपोर्ट का मतलब यस से होता है सपोर्ट यानी किसी चीज से सहारा देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्ट्रेन क्या है? दोस्तों स्ट्रेन, इसको याद करने का ट्रिक है, आप स्ट्रेन न कह के स्ट्रेनम बोलिए। स्ट्रेन यानी कि खिंचाव, यानी स्ट्रेनम यानी म से यह मांसपेशियों का और टेंडन का चोट है।
तो इसका सही जवाब होगा पेशियों का फटना या खिंचाव, option number B correct answer. यह पेशियों अथवा टेंडन का ट्विस्ट या खिंचाव होना या पुल हो जाना है या फटना स्ट्रेन कहलाता है। मांसपेशियों को हड्डियों से कौन जोड़ता है दोस्तों? टेंडन जोड़ता है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। और हड्डियों को हड्डियों से जोड़ों पर कौन जोड़ता है? तो लिगामेंट्स जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह स्थिति जिसमें किसी पेशी और टेंडन का मरोड़ यानी खिंचाव और अथवा विदरण हो तो क्या कहलाती है? तो पेशी या टेंडन की बात कर रहा है दोस्तों, यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर सी खिंचाव यानी स्ट्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह नरम ऊतक चोट है यानी मुलायम ऊतकों की चोट, इसमें कौन कौन है? तो ये रगड़, मोच, खिंचाव, इस सभी नरम ऊतक की चोट है दोस्तों, इसलिए ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों नरम ऊतक चोट यानी सॉफ्ट टिश्यू इंजरी जो है शरीर में मांसपेशियों, लिगामेंट एंड टेंडन्स की क्षति के कारण होती है। कुछ आम नरम ऊतक चोटों के उदाहरण हैं abrasion, incision, laceration, puncture, blisters, callus, avulsion, muscle soreness, muscle haematoma, muscle rupture, sprain, strain, contusion, ये सभी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मोच, खिंचाव और कंडरा नस की चोटों को की तुरंत देखभाल कैसे की जाती है? तो तुरंत देखभाल सबसे पहले दोस्तों चोट आपको लगे इस प्रकार की तो उसमें सबसे पहले बर्फ का ही प्रयोग किया जाता है। तो इसमें सबसे पहले option number D, D option number A correct answer हो जाएगा, बर्फ की गठरी यानी पैक का प्रयोग करके, यानी स्प्रेन, स्ट्रेन, कंडरा यानी टेंडन आदि के चोटों को शीघ्र उपचार के लिए चार चरण वाले प्रोग्राम का अनुपालन किया जाता है, आर आई सी ई, जिसमें से दोस्तों आर यानी रेस्ट के बाद तुरंत आता है आइस यानी बर्फ का प्रयोग होना, इसलिए यहाँ पे बर्फ की गठरी का प्रयोग किया जाता है इस प्रकार के चोटों के लिए। दोस्तों चोट के बाद संभव हो तो जख्मी हिस्से पर बर्फ लगाएं, विशेषकर जब सूजन या जलन कम करना हो तब। यह आइस बैग, केमिकल्स पैक आदि के रूप में हो सकती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह लिगामेंट्स की चोट है। लिगामेंट्स की चोट कौन होती है दोस्तों? जैसा कि मैं बताई हूँ, स्ट्रेन, स्प्रेन, स्प्रेनली यानी स्प्रेन जो जिसे मोच कहते हैं। तो option number B correct answer है। लिगामेंट्स की चोट कौन है? मोच है यानी स्प्रेन है। दोस्तों घुटने की चोटों में घुमा, खासकर दो चोटें मेनिस्कल इंजरी और लिगामेंट इंजरी सबसे सामान्य होता है। लिगामेंट घुटने की दो हड्डियों को आपस में बांध कर रखता है, यानी दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है, बांध कर रखता है। कौन? लिगामेंट। जब कोई खिलाड़ी खेल के दौरान जाने अनजाने अपने घुटने को असामान्य रूप से या गलत तरीके से मोड़ता है तो घुटने में मोच आ जाती है, अर्थात लिगामेंट को चोट पहुंचती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से मोच के चोट में कौन शामिल रहता है दोस्तों? इसका सही आंसर आप दे दिए होंगे क्योंकि बहुत बार यही यही क्वेश्चन रिपीट हो गया। तो मोच के चोट में कौन शामिल होता है दोस्तों? जैसा कि मोच यानी स्प्रेन में लिगामेंट शामिल होता है, जोड़ों पर यह ज्यादा चोट लगता है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी स्नायु। स्नायु को इंग्लिश में लिगामेंट्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक अस्थि के एक छोर से दूसरे को जोड़ने वाले संयोजी ऊतक की तंतुमय पट्टी अस्थि बंध यानी लिगामेंट्स में तनाव तथा विदारण की स्थिति क्या कहलाती है? क्वेश्चन वही है, घुमा फिरा के लंबा चौड़ा करके पूछा है। इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी मोच यानी स्प्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेशी खिंचाव का क्या कारण होता है? तो पेशी खिंचाव का क्या कारण होता है? ऑप्शन है अच्छा लचीलापन, पर्याप्त गर्माहट, अत्यधिक प्रशिक्षण, संतुलित आहार। दोस्तों अच्छा लचीलापन, पर्याप्त गर्माहट, संतुलित आहार तो ये हमारे मांसपेशियों पर पॉजिटिव असर डालता है, जबकि अत्यधिक प्रशिक्षण ये हमारे नेगेटिव असर डालता है। तो यह option number C correct answer हो जाएगा। तो अधिक प्रशिक्षण से, अत्यधिक प्रशिक्षण से खिंचाव यानी स्ट्रेन चोट लग जाता है, प्रायः मांसपेशी की चोट होती है स्ट्रेन। और पेशी खिंचाव साधारण भी हो सकता है, असाधारण भी हो सकता है। कई बार पूरी पूरी मांसपेशी ही खराब हो जाती है। ऐसी दशा में उस हिस्से को हिलाना भी असंभव हो जाता है जहां पर मांसपेशी अधिक खराब हो जाती है। वहां पर असहनीय दर्द भी हो सकता है। अत्यधिक प्रशिक्षण या अभ्यास या प्रतियोगिता के दौरान ऐसी अनेक स्थितियां हो सकती हैं जिसके कारण पेशी खिंचाव हो सकता है। मोच यानी स्प्रेन लिगामेंट की चोट होती है।
तो ये दोस्तों खिंचाव जो होता है, स्ट्रेन जो होता है, पेशियों की चोट होती है, पेशी टेंडन की, और जो स्प्रेन होता है वो लिगामेंट यानी स्नायु की चोट होती है जो हमारे जोड़ों पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, व्यायाम के दौरान मांसपेशियों की सिकुड़न को किसके उपभोग द्वारा रोका जा सकता है? व्यायाम के दौरान मांसपेशियों की सिकुड़न को किसके उप, उपभोग द्वारा रोका जा सकता है? तो कम वसा वाला कैल्शियम युक्त, पोटेशियम युक्त भोजन, बी कॉम्प्लेक्स विटामिन एवं जल, उपयुक्त सभी। दोस्तों ये उपयुक्त सभी ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर डी। इन सभी का प्रयोग करके मांसपेशियों के सिकुड़न को रोका जा सकता है, यानी खिंचाव को, स्ट्रेन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोच की वजह से होती है। मोच खाली जगह है, किसकी वजह से होती है मोच दोस्तों? मोच यानी कि स्प्रेन। तो मैं क्या बताई थी, कैसे याद करना है इसको? स्प्रेन यानी स्प्रेनली, स्प्रेनली मतलब ली से लिगामेंट्स, तो स्प्रेन यानी मोच। तो ये हमारा अस्थि खिंचाव या फटी हुई संधि स्नायु। Option number C correct answer हो जाएगा। मोच यानी स्नायु लिगामेंट की चोट होती है या खिंचाव या लिगामेंट्स के फटने के फलस्वरूप होती है। यह मोच कोहनी के जोड़ या टखने के जोड़ पर ज्यादा लगती है। कभी-कभी मोच के साथ-साथ अस्थि भंग भी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि एचिलिस टेंडनाइटिस के प्रभाव को कम करने से क्या मजबूत होता है? तो इसमें option number C correct answer है, पिंडली की मांसपेशियां मजबूत होती हैं। एचिलिस टेंडनाइटिस के प्रभाव को कम करने से क्या मजबूत होता है? तो पिंडली की मांसपेशियां मजबूत होती है। एचिलिस टेंडनाइटिस होता क्या है दोस्तों? यह एचिलिस टेंडनाइटिस एक सामान्य स्थिति है जो एड़ी के पास पैर के पीछे दर्द का कारण बनती है। एचिलिस टेंडन शरीर में सबसे बड़ा टेंडन होता है। यह शरीर के दो प्रमुख पिंडलियों की मांसपेशियों काफ मसल्स को एड़ी की हड्डी से जोड़ता है। एचिलिस टेंडनाइटिस के प्रभाव को कम करने से पिंडलियों की मांसपेशियां यानी गैस्ट्रोनीमियस एंड सोलियस मसल्स मजबूत होती है। टेंडनाइटिस एक कंडरा की सूजन है जो चोट या बीमारी के लिए शरीर की प्राकृतिक प्रतिक्रिया है एवं अक्सर सूजन, दर्द या जलन का कारण बनता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंट्रास्ट बाथ में प्रयोग की जाने वाली प्रथम वस्तु क्या है? तो दोस्तों कंट्रास्ट बाथ में जैसा कि ठंडा और गर्म पानी का प्रयोग किया जाता है, तो इसमें पूछा है कि कंट्रास्ट बाथ में प्रयोग की जाने वाली प्रथम वस्तु क्या है? सबसे पहले ठंडे पानी का प्रयोग किया जाता है। Option number C correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोच के तुरंत उपचार के लिए कौन सी विधि प्रयुक्त की जाती है? मोच के तुरंत उपचार के लिए पूछा है दोस्तों, तो तुरंत बर्फ का ही प्रयोग किया जाता है, तो बर्फ के उपचार को क्रायोथेरेपी बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी मोच के तुरंत उपचार के लिए क्रायोथेरेपी विधि प्रयुक्त की जाती है। क्रायोथेरेपी बर्फ से संबंधित उपचार है। इसमें संभव हो तो जख्मी हिस्से पर बर्फ लगाएं, विशेषकर जब खून बहे एवं सूजन कम करनी हो तब यह जलन कम करने के लिए भी आवश्यक है। इससे पुनर्वास समय यानी रिहेबिलिटेशन प्रोसेस कम होता है तथा खिलाड़ी स्पोर्ट्स कार्य पर जल्दी लौट सकेगा। कई घंटों तक हर घंटे के बाद बर्फ 20 से 30 मिनट तक के अंतराल पर लगाना चाहिए। यह आइस बैग, केमिकल पैक, जमी हुई सब्जियों, सोडा कैन या स्नो के रूप में हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि खेल की चोटों की चिकित्सा में सर्वप्रथम पद है। तो दोस्तों वही वही क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। तो खेल की चोटों में जो एथलेटिक चोट होती है तो सबसे पहले कौन सी चिकित्सा की जाती है? तो बर्फ का प्रयोग किया जाता है। तो बर्फ की चिकित्सा को क्या बोला जाता है? क्रायोथेरेपी। तो option number A correct answer. Next question है कि खेल में लगने वाली चोट पर एक एथलीट को प्रदान किया गया तत्काल उपचार है। तो इसका भी सही ऑप्शन होगा क्रायोथेरेपी, बर्फ की चिकित्सा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रायोथेरेपी क्या है? तो क्या है दोस्तों, कई बार रिपीट हो चुका। तो यह बर्फ द्वारा उपचार है। Option number B correct answer. And दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोच के उपचार के लिए सबसे अच्छा तुरंत उपचार है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा बर्फ से उपचार। नेक्स्ट क्वेश्चन है हड्डी टूटना अर्थ हड्डी टूटना, अव्यवस्था और मोच का शुरू में किससे इलाज किया जा सकता है? तो किससे किया जा सकता है? बर्फ की थैली से। Option number D correct answer.
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जल चिकित्सा का हिस्सा नहीं है? कौन सा नहीं है दोस्तों? ऑप्शन है वैक्स बाथ, क्रायो चिकित्सा, वर्लपूल बाथ, कंट्रास्ट बाथ। जैसा कि क्रायो चिकित्सा ठंडा जल व बर्फ की चिकित्सा है, वर्लपूल बाथ, कंट्रास्ट बाथ ये भी जल चिकित्सा है, लेकिन वैक्स बाथ ये मोम चिकित्सा होता है दोस्तों, इसलिए option number A correct answer हो जाएगा। कंट्रास्ट बाथ विशेष रूप से सूजन कम करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि व्यक्तिगत स्वच्छता सहायता करती है, व्यक्तिगत स्वच्छता सहायता करती है किसमें? आकर्षक व्यक्तित्व का निर्माण करने में, कि वैचारिक स्थायित्व प्रदान करने में, कि उपयुक्त दोनों में, कि इनमें से कोई नहीं। Option number C correct answer हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों व्यक्तिगत स्वच्छता निम्नलिखित कार्यों को सहायता कर सकती है, जैसे कि वैज्ञानिक स्थायित्व प्रदान करना, आकर्षक व्यक्तित्व का निर्माण करना, विभिन्न रोगों से सुरक्षा करना, ये व्यक्तिगत स्वच्छता का सहायता करती है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। दोस्तों सभी क्वेश्चंस के एक्सप्लेन मैंने किया है, जिससे आपको हर एक क्वेश्चन हमेशा के लिए याद हो जाए। एंड दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, आपके लिए डेली बेसिस में वीडियो ला सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।